कारल क्या था सक्सेशन आस्ट्रिया का उत्तरा दिकार का युद्ध तुमको अपनी लड़ाई खुदी लड़नी पड़ेगी भले तुम्हारी दोस्ती भगवान से क्यों नहूं अर्जुन की है तो अर्जुन की है तो तुम कभी चीजों को ध्यान नहीं देते ना तुमारी गलती यह है तुम दुनिया में एक असंबो चीज से बचना चाहते हो इस देश में 90 प्रतिशप लोग एक चीज से बचना चाहते हैं संघर्ष से बचो गए नहीं राहूल गांधी सी बच गए थे पिछले तीस साल से संघर्ष कर रहे हैं नियम एसर न्यूटन का चौथा ला है वो भूल गया था बताना वो भूल गया था तो इधिन सपने में आए हम से आवद भाई बता देना अमने का बता देंगे ऐसी कोई बात नहीं आप जद्दार आदनी आपका इतना योगदान है दुनिया में तो आप इतना कह रहे हैं तो इतना काम तो मैं आपको करी दूँगा अधारी वाड़ी रखे था अंग्रेज माडल में लगा हुए थे तो हम से कहा है कि गलती हो गए हम बता ही नहीं पाए उस वक्त अरे मैंने कोई बात नहीं सब चोटी मोटी बात नहीं इतना तो मैं बता ही दूंगा लूंग कि यह न्यूटन का चौथा सिध्धान्त है कि शक्ति अर्जित करने के लिए संघर्ष करना पड़ेगा दुनिया में कोई ऐसी टीशेट नहीं आती कि इसे लगा लो तो बल्ला दिखाई पड़ने लगे वह डिप्स लगाना पड़ेगा वह अगर चाहते हो कि बाहर निकले और लोग देखें हमारी बॉड़ी को तो कोई टीशेट नहीं आती कि सिक्स पैक वाली टीशेट आ गई कि बाहर निकले तो सिक्स पैक दिखाई पड़ रहा और बॉड़ी दिखाई पड़ रही और लड़कियां गिर गई चलक पर कि ऐसा नहीं होगा चाचा दुनिया में एक ही आदमी है जिसने बिना मरे जन्नत देखने की कोशिश की है त्रशंकू सिद्धांत ना तोड़ पाओगे बाहर निकलो यार नहीं पढ़ने का मन कर रहा है 50 km पैदल चलो कम से कम शरीर की ताकत तो कुछ तो बढ़ेगा दुनिया में गोंडा से फैजाबाद चले आओ पैदल गोंडा से बल्लामपुर चले आओ पढ़ने का मन नहीं कर रहा है हाँ तो पैदल चले आओ फैजाबाद गोंडा से करेगा तुम टीचर से स्कूल में क्यों डरते हो क्योंकि वो तुम्हें सजा देता है तुम्हारा मन तुमसे डरता नहीं वो जानता है मैं इसको हजारों बार ब्यकूब बनाऊंगा तब भी यह मुझको कुछ नहीं कहेगा यहीं तुम्हारे हारने की मुख्य वज़ा है इसकूल जाते हो जाते थे पहले तो होमवर्क करके जाते थे ना क्योंकि पदा था कि मेडम वह पटक के बहुत मारेगी कैसे रोते थे टीचर के सामने कि मैडम जी रात में लाइट नहीं दियो लाइट कट गई पिरा मोंवर नहीं कर पाए मैडम जी तब भी मारती थी पटके हम तो कई बाट पीटे गए दरते देना तुम्हारा मन तुमसे डरता ही नहीं तुम को ब्यूकूब बना रहा है तुमको लगतार ब्यूकूब बना रहा है आज अम्मा बीमारी कालवास भाग रही परसो पानी कि रहा थे पकॉड इस्था एक मन करते बूख यह जाए गे कि तब क्यों रो रहे हो कि मरो जोगी मरो गुरकनाथ का बहुत प्यारा स्टेटमेंट ही है मरो जोगी मरो मरो के तो मज़ा आएगा देखो सेंट थेंगा यूद्ध हो गया और सेंट थेंगा यूद्ध हो गया और सेंट